नमस्कार दोस्तों दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल ShahTech में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं चर्चा करूंगा कि क्या जो है एआई के द्वारा लिखे हुए कंटेंट को गूगल जो है वो Rank करवाता है कि नहीं करवाता है, या कुछ और कोई दिक्कत है, या कुछ गूगल जो है इसको लिखे गए कंटेंट को पेनलाइज करता है कि नहीं करता है। तो दोस्तों इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों अगर जो आप सबने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा दोस्तों, जिससे हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि इस समय जो है बहुत ज़्यादा लोग कंटेंट जो है एआई के द्वारा जो है यानी chat gpt या गूगल बॉट के द्वारा जो है लिखते हैं। तो दोस्तों देखिए, पहले जो गूगल कहता था कि मतलब जो है वो कंटेंट को जो एआई के द्वारा लिखे गए जो कंटेंट है वो गूगल जो है उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा दोस्तों, उसको इंडेक्स नहीं करेगा। तो बाद में दोस्तों जब गूगल ने खुद जो है गूगल बार्ड वगैरह जो लॉन्च किया दोस्तों, तो वो खुद जो है इस चीज़ को एक्सेप्ट करने लगे कि एआई के द्वारा लिखे गए कंटेंट को हम एक्सेप्ट करेंगे, लेकिन उनके जो है गाइडलाइंस के अनुसार होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब जो है आप कुछ भी chat gpt के द्वारा लिख के रख देंगे, यानी कि जो है जो कुछ भी आप आर्टिकल लिख रहे हैं वो फैक्ट पे आधारित होना चाहिए, वो तथ्य जो कुछ भी हो वो सही ट्रू हो। ऐसा नहीं है जो है आप कहीं मिसलीडिंग कर रहे हो, कुछ गलत तथ्य पेश कर रहे हो दोस्तों, तो इस प्रकार का जो है कंटेंट जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। और, और दोस्तों इसमें जो है आप देखिए कोई भी आप कंटेंट जो है कहीं से देखिए, आप केवल chat gpt के द्वारा जो है लिखे गए कंटेंट को जो है देखिए chat gpt के, के द्वारा आप कोई भी क्वेश्चन उसको, उसको उसके पास आप डालेंगे, इनपुट करेंगे, तो वह जो है जवाब जो है कुछ उसी रूप में जो है कुछ अलग-अलग ढंग से देता है दोस्तों। तो उसमें क्या है कि देखिए वो एक जो है एआई है तो, लेकिन उसमें जो है कुछ ह्यूमन टोन उतना नहीं है, यानी कि जो हमारे पास जो है अनुभव है, जो एक्सपीरियंस होता है, हम लोग जो अपना लेख लिखते हैं, कुछ सर्च करते हैं, कुछ रिसर्च करते हैं, उस पर जो है कुछ अपना अनुभव, कुछ एक्सपीरियंस उस पर डालते हैं। लेकिन क्या chat gpt जो है वो अपना कोई उसका एक्सपीरियंस नहीं होता, वो एक फैक्ट पे आधारित होता है कि जैसे कि मान लीजिए कि कोई चीज़ एकदम जो यूनिवर्सल ट्रू है, ठीक है, जो यूनिवर्सल ट्रू है उसको जो है उसी रूप में वह बता देगा, ठीक है। यानी कि जैसे मान लीजिए कि कोई चीज़ लाइट की स्पीड है, यानी कि हमारे अर्थ की ग्रेविटी क्या है, तो जो फिक्स है वो उसको जो है वो आपके सामने रख देगा, वो ऐसा कंटेंट जो है वो गूगल भी एक्सेप्ट करेगा। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि कहीं अगर जो मान लीजिए कहीं लाइट की स्पीड की ही बात आई तो कहीं जो है वो डिफरेंट तरीके से जो राइड कर रहा है तो वो चीज़ जो है एक्सेप्टेबल नहीं होगा, यानी कि फिर भी मान लीजिए वो उसी के द्वारा लिखा गया है। तो दोस्तों देखिए जो कुछ भी लिखता है वो chat GPT जो 2021 तक जो उस ट्रेंड किया गया है वो जितने भी जो लेख हैं उसी में से वो काट छांट के देता है दोस्तों। तो ऐसा नहीं है कि वो एकदम सही है। देखिए कहीं भी बहुत सारे पहले 2021 के पहले जो कुछ भी लेख लिखे जाते थे तो वो लेख जो है दोस्तों कोई ज़रूरी नहीं है कि सब एकदम मतलब ट्रू हो, यानी कि वो एकदम सत्य हो, ऐसी कोई ज़रूरी नहीं है। कुछ उसमें अप, अपवाद भी होता है, हर एक चीज़ जो है कोई गलत वे में कुछ लिख देता है, तो ऐसा नहीं है, वो चीज़ जो है कहीं से न कहीं से उठा करके जो है वो रख देता है। लेकिन जनरली ज़्यादातर जो जेन्युइन चीज़ है वो रखता है। लेकिन दोस्तों उसमें क्या है कि हम जो लिखते हैं कि जो हम अपने अनुभव से जो भी आर्टिकल लिखते हैं उस पर जो है ह्यूमन टोन होता है, और वो कुछ आदमी अगर जो कोई पढ़ने वाला है वो अलग से वो जो समझ समझ सकता है कि हाँ ये कोई मतलब आदमी जो है अपने अनुभव से लिखा है, तो उसको समझने में आसानी होती है। और chat gpt दोस्तों बहुत टिपिकल जो है वर्ड्स होते हैं इंग्लिश के, उस चीज़ का जो है वो यूज करता है। अभी उसको हिंदी में लिखवाइए दोस्तों, अभी उसको कोई भी आर्टिकल वगैरह हिंदी में लिखवाइए तो दोस्तों आप खुद जो है आप उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ठीक है। यानी कि उसमें जो है बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो हम उसको इंग्लिश को इंग्लिश में ही यूज करते हैं और उसका हिंदी हम कर देंगे तो हमारे लिए बोलने और समझने में भी दिक्कत होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों जो है हमको क्या होता है, chat gpt के द्वारा जो भी लिखे गए जो है पोस्ट होते हैं उस पर दोस्तों हमको बहुत जो है सोच विचार करके करना चाहिए। उसको पहले हमको पढ़ना चाहिए, उसको जो है पहले समझना चाहिए कि उसमें अगर जो कोई दिक्कत है, कोई ग्रामेटिकल एरर है या कोई जो है उसका भाव सही से नहीं बन पा रहा है, तो उसको जो है हम और इजी वे में भी उसको कर सक कर करेंगे दोस्तों, तो ये ज़्यादा सही पड़ेगा। तो दोस्तों हमारे कहने का मतलब ये है कि जो है एआई जो है इस समय जो है क्या चल रहा है कि एआई जो है chat gpt के द्वारा जो लिखे गए जो कंटेंट होते हैं वो गूगल एक्सेप्ट करता है कि नहीं करता है दोस्तों। तो यहाँ पे गूगल का जो इसमें लेख है दोस्तों आप देख सकते हैं, Google searches guidance about AI generated content, जो सर्चेज गाइडेंस है ये दिया हुआ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं ये फरवरी जो है 8 फरवरी 2023 का है। At Google we have long believe in the power of AI. तो अभी पहले तो ये बिलीव नहीं करते थे दोस्तों, ठीक है, ये पहले बिलीव नहीं करते थे, लेकिन अब ये बिलीव करने लगे हैं। लेकिन अब ये जब बिलीव करने लगेंगे लगेंगे तो इनका कुछ गाइडलाइंस भी होगा, कुछ इनकी पॉलिसी होगी इसमें। तो AI at Google we have long believe in the power of AI to transform the ability to transform the ability to deliver helpful information, यानी कि जो हेल्पफुल इंफॉर्मेशन है उसको डिलीवर करना है एआई के द्वारा, ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्म करना है। In this post we will share more about how AI generated content fit into our long standing approach, यानी कि किस प्रकार से जो है एआई द्वारा जनरेटेड कंटेंट है इनके जो है लॉन्ग स्टैंडिंग अप्रोच में जो फिट बैठते हैं। To show helpful content to people searches.
अब rewarding high quality content however it is produces. तो दोस्तों इसमें जैसे rewarding high quality content however it is produce, मान लीजिए हाई क्वालिटी कंटेंट जो है जो भी प्रोड्यूस किए गए हैं, Google's Google's ranking system aim to reward original high quality content that demonstrate quality of what we call. इनका कोई जो है कुछ गाइडलाइन है जो ई ई ए टी के नाम से दोस्तों जाना जाता है, एक्सपर्टाइज के नाम से जाना जाता है। यानी कि ई ई ए टी यानी कि इसका मतलब है expertise, experience, authority, attentiveness and trustworthiness. यानी कि कहने का मतलब इनका जो है जो गाइडलाइन है ये होना चाहिए कि एक्सपर्टाइज होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, यानी कि एक्सपर्टाइज होना चाहिए, चलिए ठीक है, एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, यानी कि कोई भी चीज़ जो है वो उसको एक्सपीरियंस भी होना चाहिए उस लेख में, यानी कि ऐसा महसूस हो कि उसको कोई एक्सपीरियंस होल्डर उसको लिखा है, ऐसा भी होना चाहिए। और, और अथॉरिटेटिवनेस भी होना चाहिए, जैसे कहते कोई चीज़ अथराइज होना चाहिए, उसे अथॉरिटी मतलब जिनमिन होना चाहिए, एंड ट्रस्ट वर्थीनेस होना चाहिए, यानी कि ट्रस्ट वर्थनेस भी होना चाहिए, उसका जो है ट्रस्ट जो है वैल्यू उसका ज़्यादा होना चाहिए। वी शेयर मोर अबाउट, उसमें बहुत दिए हुए हैं। और focus on the quality of the content, इनका फोकस क्या है दोस्तों, इनका फोकस है क्वालिटी ऑफ द कंटेंट, यानी कंटेंट की क्वालिटी क्या है। अब इनका जो है वो रोना नहीं है कि हम जो है एआई के द्वारा जनरेट, जनरेट किए गए कंटेंट को करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं। उसका म-, इनका मतलब ये है कि और, our focus on the quality of the content, यानी कि इनका मेन फोकस है कि quality of the content, content की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, अच्छी होनी चाहिए। Rather than how content is produce, मतलब इससे इनको कोई प्रभाव नहीं पड़ता कि इनका कंटेंट कौन लिखा है, एआई लिखा है कि कोई दूसरा कोई गांव वाला लिखा है, कोई पड़ोस वाला लिखा है, इससे मतलब नहीं है। इनका मतलब जो है क्वालिटी वाला कंटेंट होना चाहिए। Rather than how content is produced is a useful guide that has helped us deliver reliable high quality result to user for years. यानी कि रिलेबल हो, हाई क्वालिटी हो, रिजल्ट टू यूज़र, जो भी यूज़र के पास जाए वो हर चीज़ जो है विश्वसनीय हो, ठीक है। तो ये इनका है। For example about ten years ago, अब इसमें कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं। For about, for example about ten years ago there are a understandable concerns about rise mass producers yet human generated content, no one would have through it responsible. चलिए छोड़िए इसको। How automation can create helpful content, यानी how automation can create helpful content, कैसे ऑटोमेशन जो है हेल्पफुल क्रिएट कंटेंट कर सकता है।
When it come to automatically generated content, our guidance has been consist, uh, consistent to year using information, using automation including AI to generate content with the primary purpose of manipulating ranking in search result is a violation of our spam policy. Google has many years of experience dealing with automation being used in an attempt to game search result our spam finding effort. तो दोस्तों इनका मतलब ये है कि कुल मिला जुला करके इनका कंटेंट को जो है, है तो ये जो है साफ साफ जो है ये यहाँ पे वो हो गया कि आप जो है अपने कंटेंट को कहीं से भी लिखवाइए, लेकिन वो इनके गाइडलाइन के अनुसार होना चाहिए, ट्रस्टवर्थीनेस होना चाहिए, एक्सपर्टाइज होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कुछ भी है ऑथराइज होना चाहिए। तो ये सब चीज़ जो है कंटेंट होना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा कि मतलब अगर जो आप कंटेंट देखिए, आप कंटेंट जो है हेडिंग के अनुसार लिखवा रहे हैं तो उसको पहले सर्च कर लीजिए। हर एक, हर एक हेडिंग को, हर एक टेबल को, जो कुछ भी उसमें हेडिंग्स बन रहे हैं, जो पॉइंट्स बन रहे हैं, उस पॉइंट्स को जो है ऑथेंटिकेट कर लीजिए कि वो पॉइंट्स सही हैं कि नहीं सही है। देखिए बहुत ज़्यादा जनरली कुछ ऐसी चीज़ है जो सही है, जो यूनिवर्सल ट्रू है, जो फैक्ट्स हैं पहले से, वो चीज़ तो सच सही होगा। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो, जो एक्सपीरियंस होल्डर का अलग होता है या कुछ नौसिखिया का अलग होता है, तो वहाँ पे दोस्तों आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा कि हमको जो है नौसिखिए वाला उठाना है कि कोई एक्सपीरियंस होल्डर वाला उठाना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको जो है मैंने यहाँ पे बता दिया है कि ये जो कंटेंट जो है एआई के द्वारा लिखना चाहिए कि नहीं चाहिए। दोस्तों देखिए बहुत कुछ लोग ये भी कहें, उनका एक्सपीरियंस ये भी है कि कहते हैं कि हाँ हमने जो है अपने कंटेंट को जो है एआई के द्वारा राइट किए गए हैं, Rank भी हो गया है, इंडेक्स भी हो गया है, लेकिन कुछ समय के बाद के बाद जो है वो डी इंडेक्स हो गया, यानी कि इंडेक्सिंग से हट गया है दोस्तों। तो कहने का मतलब ये है कि इंडेक्स हो गया है, लेकिन वो जो है उस क्वालिटी का कंटेंट जो आप कोई चीज़ ऐसी जो चीज़ जो है जो उसमें जो Google की पॉलिसी का वायलेट हो रहा है वहाँ पे, यानी कि कुछ तथ्य ऐसे उसमें इंक्लूड होंगे कि जो उनके गाइडलाइंस के जो है विरुद्ध होंगे, तो दोस्तों वो डी इंडेक्स तो हो ही जाएगा।
तो दोस्तों मैं आपको जो है कुछ जो जो फैक्ट्स होते हैं कि यानी कि कोई एक्सपीरियंस होल्डर जो बातें बता रहा है, लिख रहा है, या कोई नौसिखिया बता रहा है दोस्तों, तो उसमें हम डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं उसको पढ़ करके दोस्तों, यानी कि अगर जो हम पढ़ेंगे तभी हमको पता चलेगा, उसको सर्च करेंगे तभी हमको पता चलेगा। जैसे मान लीजिए दोस्तों हम कि एक जो है एक आर्टिकल लिखवाना चाह रहे हैं, मान लीजिए जैसे एक आर्टिकल मान लीजिए इसको चलिए गूगल बार्ड से लिखवाते हैं, ठीक है, कि मतलब यूट्यूब पे सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए क्या ये जवाब देता है, क्या ऑथेंटिकेट है कि नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों जो है कुछ नेट का प्रॉब्लम है, मैंने जो है यहाँ से जो है chat gpt से लिखवा रहे हैं, ठीक है। मैं आपको एक थोड़ा सा एग्जाम्पल दे करके समझा रहा हूँ कि ये जो है कि हम जो है यूट्यूब पे सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, ठीक है। ये हमारा मान लीजिए इससे जो है एक कंटेंट लिखवाने का जो तरीका है, ठीक है। देखिए कंटेंट तो ये लिख दिया है, यानी how to increase subscriber on YouTube strategies for success, success के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए यूट्यूब इंट्रोडक्शन भी दे रहा है कि YouTube is one of the largest and most, उसके बारे में कुछ इंट्रोडक्शन दे रहा है, ठीक है। तो ये ये चीज़ तो सत्य है, ठीक है, ये चीज़ सही है, यानी कि इसमें कोई आप देख सकते हैं कोई चीज़ जो है ऐसा रोबोट या ह्यूमन का टोन नज़र नहीं आ रहा। YouTube is the one of the largest and most popular video sharing platform on the internet with millions of content creators viewing the viewing the viewers attends, यानी कि जो कुछ भी लिखा हुआ है ये तो सही है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि कोई भी कहेगा इसके बारे में, इंट्रोडक्शन करेगा यूट्यूब के बारे में, तो सभी लोग ये कहेंगे कि हाँ बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है यूट्यूब, उस पर शेयर किया जाता है, वीडियो अपलोड किया जाता है, हर एक चीज़ किया जाता है, ये चीज़ सही है। हाँ कुछ हो सकता है कि कुछ बोलने का अंदाज सब लोगों का अलग अलग हो, वो अलग चीज़ है, ठीक है, ये चीज़ जो है सत्य है। यानी consistent and quality content, consistent and quality content. अब देखिए ये चीज़ भी सत्य है, ठीक है। अब इस चीज़ को हमको बताना है तो इसमें गलत क्या है, अगर जो कहने का मतलब ये एआई द्वारा जनरेट किया गया है, ठीक है, तो इसको रखने में हमको दिक्कत क्या है, यानी कंसिस्टेंट एंड क्वालिटी कंटेंट। ये जो हेडिंग हमारा है कि the foundation of the success YouTube channel is consistent and high quality content, focus on creating video that are informative, entertain, entertaining और valuable to your target audience. तो दोस्तों कंसिस्टेंट का मतलब क्या है कि आप कंसिस्टेंट रहिए, आप जो है उसके तरफ आप वीडियो को अपलोड भी करते रहिए, लेकिन उसके साथ एंड हाई क्वालिटी कंटेंट, यानी कि हाई क्वालिटी कंटेंट होना चाहिए। तो दोस्तों इसमें देखिए ये फैक्ट में अगर जो ये चीज़ जो, जो कुछ ही इसमें ओरिजिनलिटी नज़र आ रहा है दोस्तों, जो कुछ भी ओरिजिनलिटी नज़र आ रहा है इसमें कोई आप निस्संदेह कोई गलत नहीं कह सकता। तो इस कंटेंट को दोस्तों अगर जो हम कहीं लिख देंगे, ठीक है, इस कंटेंट को कोई लिख देंगे, तो वही चीज़ सेम अर्थ होना चाहिए, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं होगा। यानी कि इसमें कोई Google के Rank, Rank करने में, इंडेक्स करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। यानी कंसिस्टेंट एंड क्वालिटी, हमने जो ये चीज़ हेडिंग रखा, ये चीज़ जो chat gpt ने बताया कि जो फाउंडेशन ऑफ द सक्सेस, जो सक्सेस का फाउंडेशन है YouTube channel is consistent and high quality content, यानी कि कंसिस्टेंट रहिए और हाई क्वालिटी कंटेंट बनाइए, ठीक है। तो ये चीज़ जो एक, एक तरह जो यूट्यूब पे वीडियो अपलोड किया जाता है उसके लिए जो है ये एक फैक्ट है दोस्तों, यानी कि एक ट्रू फैक्ट है। यानी कि फोकस ऑन क्रिएटिंग वीडियो, आपको जो है वीडियो के क्रिएटिंग पर फोकस करना चाहिए, दैट आर इंफॉर्मेटिव, फोकस करना चाहिए जो कि वो इंफॉर्मेटिव हो, इंटरटेनिंग हो, यानी कि इंफॉर्मेटिव के साथ साथ इंटरटेनिंग भी हो, कुछ मनोरंजन भी बीच में हो, जैसे खान सर जो है पढ़ाते भी हैं और मनोरंजन भी करते रहते हैं, ठीक है। इंटरटेनिंग और valuable to your target audience, जो आपके टारगेट ऑडियंस है उनको, उनके लिए ये चीज़ जो है लागू होता है, ठीक है। तो ये चीज़ जो है दोस्तों ये फैक्ट है, हाँ, यानी, यानी ये ट्रू है। ये चीज़ जो है कोई अगर जो ऐसा नहीं है कि इसमें कोई ये जो ए आई टोन नज़र नहीं आ रहा है दोस्तों, ठीक है, ए आई टोन नहीं है। हाँ, ये हो सकता है कुछ जो है हम अपने इस ग्रामर को जो है इजी लैंग्वेज में इसको लिख सकते हैं, जो ये लैंग्वेज यूज कर रहा है दोस्तों उसको जो है हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमारे कहने का मतलब है दोस्तों ए आई द्वारा जनरेटेड कंटेंट जो है एक्सेप्टेबल है, लेकिन आप लिख सकते हैं। लेकिन दोस्तों जो ये जो इनका सेंटेंस है जो बहुत टिपिकल लैंग्वेज का यूज कर रहे हैं दोस्तों ये ए आई chat gpt, तो आप उसको एक इजी वे में लिख सकते हैं दोस्तों। यानी कि कहने का मतलब अगर जो कोई भी पढ़े उसको जल्दी से समझ में आ जाए आप क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। तो अगर जो मान लीजिए कोई ना पढ़ पाए ना समझ पाए तो अलग चीज़ है, तो क्वालिटी उसकी नहीं बदल जाएगी दोस्तों, लेकिन ये चीज़ है आप इस चीज़ को कर सकते हैं। अब दोस्तों है optimize your video title and thumbnail. देखिए ये भी एक, ये भी एक सत्य है दोस्तों कि अपने वीडियो टाइटल और थंबनेल को जो है आप ऑप्टिमाइज कीजिए, ठीक है। Your YouTube title and thumbnail are in thing potential subscribers see craft attention grabbing title, यानी कि ये, ये, ये दोनों चीज़ ऐसा होता है टाइटल और थंबनेल जो है कि ये जो जो आपके ऑडियंस है उनको अट्रैक्ट करता है दोस्तों। तो ये चीज़ फैक्ट है दोस्तों, ठीक है। ये एआई द्वारा जो है जो भी हम कंटेंट राइट करते हैं वो चीज़ जो है उसमें हम देखिए ऐसा नहीं है कि हमने जनरेट किया बिना उसके पढ़े दोस्तों। उसको आपको मैं बता दूं यहाँ पे स्पेलिंग भी गलत है, ठीक है। मैं यहाँ पे जो है एक जगह मैं आपको बता दूं, ये देखिए creators viewing for viewers attention या वेइंग, तो दोस्तों आपको कुछ स्पेलिंग का मिस्टेक भी हो सकता है या कुछ ग्रामेटिकल एरर भी हो सकता है, तो उसको दोस्तों इस चीज़ को आपको चेक करना है क्योंकि ये सब लिखते हैं। जैसे कि यहाँ पे दोस्तों Google बार्ड पे देख सकते हैं लिखा है कि बार्ड में display inaccurate Or offensive information that does not represent Google's views, यानी कि ये चीज़ इन्फॉर्मेशन गलत भी हो सकता है दोस्तों, उसमें इनका कोई दोष नहीं होगा, ये चीज़ जो है बता रहे हैं। ऐसा नहीं है कि Google बता रहा है, Google नहीं बता, हाँ Google बता रहा है, लेकिन ये चारों तरफ से खींच करके इन्फॉर्मेशन को दोस्तों ये बता रहा है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्तों मैंने जो है इस चीज़ को जो है एकदम क्लियर कर दिया है कि एआई के द्वारा जनरेटेड कंटेंट जो है वो एक्सेप्टेबल है Google के द्वारा, बशर्ते जो है उसके गाइडलाइन के अनुसार होने चाहिए, वो जो ट्रू होने चाहिए, जो भी आप लेख लिख रहे हैं, पोस्ट डाल रहे हैं, वो फैक्ट उसके अंदर जो है वो वैल्यूएबल होने चाहिए, ट्रस्टवर्थीनेस होने चाहिए, ठीक है, एक्सपर्टाइज होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, हर चीज़ जो है जो उस, जो उसका जो है गाइडलाइन है Google का दोस्तों। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।